श्री रामनाथ बड़े सरल एवं साधु स्वभाव के वृद्ध हैं। आप अलीगढ़ में रहते हैं और हनुमान जी के उपासक हैं। महाराज के आप पुराने भक्त हैं और उनकी उपस्थिति में आप वर्ष में दो चार बार उनके दर्शन करने आश्रम आया करते थे। बाबा के शरीर शांत होने के कुछ वर्ष उपरांत एक दिन जब आप अपने घर में हनुमान चालीसा का पाठ कर रहे थे, आपका मन पाठ में स्थिर न हो पाया। आप उठकर पास के हनुमान मंदिर में चले गए और वहां मन लगाने का प्रयास करने लगे। वहां भी आपको सफलता नहीं मिली। आप घर लौट आए और कुछ आवश्यक वस्तुओं को साथ लेकर घर के लोगों के मना करने पर भी वृंदावन आश्रम आ गए। यहाँ रहकर दो दिन आपने सानंद हनुमान मंदिर में पाठ किया। तीसरे दिन एकाएक आप में कैची दर्शन की लालसा जाग उठी। आप ऊंची आश्रम चले आए। यहाँ गुरु पूर्णिमा का महोत्सव मनाया जा रहा था। सायंकाल चार बजे का समय था। आप मंदिर परिसर में बाबा के तख्त के पास हनुमान मंदिर की ओर मुंह किए बैठ गए। एकाएक आपको मंदिर की छत पर कंबल ओढ़े बाबा दिखाई दिए। इस दृश्य ने आपको अवाक कर दिया। आपको अपनी आंखों पर संदेह होने लगा। कुछ देर के लिए आपने अपना सिर नीचे कर लिया, पर फिर उस ओर देखने पर वही दृश्य सामने आ गया। अब आपने अपनी आंखों को हथेलियों से मला और पुनः उस ओर देखा, तब आपको बाबा सफेद चादर ओढ़े दिखाई दिए। इस दृश्य से आप अत्यधिक चकरा गए। आपने फिर आंखों को मसला और कुछ देर इधर उधर देखते रहे। इसके बाद फिर जब बाबा की ओर उन्मुख हुए तो वे पुनः कंबल में दिखाई देने लगे। आप उठ खड़े हुए और आगे न बढ़कर कुछ पग पीछे मुड़कर चले आए। कुछ समय बाद जब आप पलटकर बाबा को देखने लगे तो वे अदृश्य हो गए।